है ले दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल सरकारी नोपरी डेली पोस्ट में दोस्तों आज के स्वीडियो में हम राज्यस्वय एवं आपदा प्रबंधन विभाग और भू अभिलेक साखा के लिए जारी केगे ऑफिसल नोटिफिकेशन के बारे में जाने व कर सकते हैं इस जोन नोटिफिकेशन के फिडियो फाइल के लिंग और इनके ऑफिसल वेबसाइट के लिंग नीचे डिस्क्रिशन में दिया गया है यहाँ आप हमारे टीली गराम चैनल जोइन करके डारे पीडियो डाउन्लोड भी कर सकते हैं जैसा कि दोस्तों यहां पर आ इहां आपता प्रबंधन विभाग के अंतरगर्थ सिख्र लेखक साहे ग्रेट इनी स्टेनो टैपिश्ट वाहन चलग भृत्य अर्दली और फरास आधी पदों के लिए निकाला गया है जिनके सेलरी की बात करें तो सिख्र लेखक वार्गतीन के लिए 28,700 से लेकर 99,300 रु जो केटेगरी वाइस अलग बाता गया है आप जीस केटेगरी के अंतरगताते हैं यहां से उनकी जनकारिया देख लीजिए गया वहीं पर इसे नोटाइपिश्ट की बात करें तो इसमें भी सेलरी दी गई है वहां चालग में भी सेम दिया गया है और भृत्य की बात करें तो यहां पर 15,600 से लेकर 9,400 रुपे रखी गई है और केटीरी वाइस यहां पर फेंसी निकाली गई है इसी प्रकार चौकीदार अर्दली फर्रास और प्रोसेस सर्वर के लिए निकाला गया है और भू अभी लिएक साखा की बात करें तो यहां पर सहाग रेट तीन के लि इसकी जांच कर लिजेगा इसके बाद ही आप आवेदन करिएगा इनके पदों की संख्या को घटाई या बढ़ाई भी जा सकती है इसके अलावा इनके सेक्षर युगताओं की बात करें तो सिग्र लिखन के लिए 12 पास होना मांगा गया है या इसके लावा अगर आप परिशा लिया जाएगा और द्वी भासी यानि के हिंदी इंग्लिस दोनों के लिए परिशा लिया जाएगे साथ में आपके पास मानेता प्राव संस्था से डाटा इंटी ऑपरेटर या प्रोग्रामिंग में एक वर्ष्य डिप्लूमा या परमार पत्र होना चाहिए तो 10,000 की डिप्रेशन की गति के हिसाब से कॉसल परिशा लिया जाएगा साहे ग्रेट 3 की बात करें तो यहां पर 12 पास मांगा गया है या वैसे ही आप पुरानी हायर संगरे से परिशा उत्रिण किये हैं और साथ में किसी भी विस से कि इस नातक पाठे करम की प्रत्थम वर्स परिशा उत्रिण कर चुके हैं तो आप इन पर आवधन कर सकते हैं साथ में आपके पास डाटा इंटी ऑपरेटर या प्रोग्रामिंग में एक वरसी डिप्लूमा होना चाहिए और 5000 की डिप्रेशन की गति के हिसाब से हिंदी टैपिंग टेस्ट लिया जाएगा दोस्तों पर सहे ग्रेट 3 के लिए कोई भी मुद्र लिखन या स्टिफिकेट नहीं मांगा है तो आप इन पर आवधन कर सकते हैं इस्टे ने टैपिश्टी बात करें तो यहां से चेक आउट कर लीजेगा इसी बगार दोस्तों यहां पर इन्होंने टिप दिया हुआ कि पिविग्य सुध्याले द्वारा प्रदान किया गया और कंप्यूटर साइंस या इंफर्मेशन टेक्नोलोजी या मौडरन ओफिस मनेजमेंट का इप्लोमा मंगा गया है यह इसके अलावा पर चौथा पॉंट में देख सकते हैं डी ओ इएस इसी सोसाइटी ने दिली द्वारा प्रद स्टम दिया गया है तो यहां पर आप देखें कि ग्रेड़ यहांब देखेंगा घर सथ करने के लिए तो यहां तो यहां पर देखेंगे फारावदें के बिश्क मांगा गया है जिनके आयू की गणना एक जनवरी यहां पर आरक्षित वर्गों को आयू सीमा में छूट दी गई हैं अगर आप आयू सीमा में छूट पाना चाहते हैं तो उससे समधित आपको डोकुमेंट सब्मिट करना होगा अब आवधन पत्र आप कैसे जमा करेंगे तो देखें दूस्तों अगर आप एक से ज्यादा पत साथ आपको चस्पा करके संबंदित दस्तावीच के सथ करते हैं जिसके लिए आपको निवाज परमाडप पत्र संलगन करना होगा इसके लावा के पस रोजज्यार केले में कारे रहे तो आपको अनापत्य पर्माट को दिक होगा ह्ए इसके लावा पास्पॉर्ट का एक फोटों आपको चस्मा करना हो जिसमें आपको स्वेयमागरस सत्याफित k daíकटर करना है यहाँ इसरे साल में 90% दिया जाएगा और दोस्तों इस जॉब से लेटर जितने भी जनकरिया हैं आप इनके ऑफिसल वेबसाइट का अलोकन करके कर सकते हैं यहां पर इनके सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहां पर सेक्षेड के उगताओं का इसके लिए आपको कॉसल परिक्षा में कम से कम 50% अंक लाना अनिवा रहे हैं तो इसमें आप 15 नमबर लाना अनिवा रहे हैं तब ही आप एलिजिबल हो सकते हैं इससी प्रकार साहक वर्गतिन के लिए भी सिम दिया गया है आप यहां से चिक आउट कर लिजीगा यानि कि ऍचल्श का नाम अपने अन्ठीय में अपने संबन्ध्य लांग Kurt मिला कितना और उसका प्रतिस्त इतना है उनसे संबधित आपको डॉक्मेंट विस्विक्त करना होगा इसके अलब करना है घरने के आपको आविदक का हस्ताक्षर और नाम यान की यहां पर आपको अपना नाम और यहां पर साइन करना होगा और एक साइन यहां पर नीचे भी करना है यहां पर जिस डेट को आप जमा करेंगे और जिस इस्तान से करेंगे उसका आपको यहां पर मेंसान करना होगा तो दोस्तो तो मिलते हैं ने स्टूडियो में तब तक लिए जैन जै भारत